नमस्कार, मैं doctor Rajiv Gupta, consulting cardiologist and diabetologist, head department of medicine, Galaxy hospital, Varanasi. Cholesterol ये शब्द ऐसा है कि दिमाग में आते ही लगता है कि भगवान ने आखिर इसे क्यों बनाया, इससे हार्ट अटैक और क्या क्या बीमारियां उन लोगों को होती हैं, तो सबको लगता है कि क्यों बॉडी में ये चीज है। तो एक बात हमको जानना चाहिए कि अगर हमारे शरीर में कोई भी चीज बन रही है तो उसकी जरूरत होती होगी तभी बनती है। ये अलग बात है कि अति में कोई भी चीज नुकसान करती है, वो कारण कोलेस्ट्रॉल का भी है। कोलेस्ट्रॉल बॉडी का एक इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है जो ब्लड में, सेल्स में और टिश्यूज में काम आता है। करीब करीब हर सेल को फंक्शन करने के लिए कोलेस्ट्रॉल की जरूरत पड़ती है। विटा-, या, या विटामिन डी का निर्माण हो या बाइल एसिड का हो, हर में कोलेस्ट्रॉल की मदद से ही काम हो पाता है। और बाइल एसिड ही हम लोग जो फैट खाते हैं उसको पचाने में हेल्प करता है। तो इस तरह देखा जाए कोलेस्ट्रॉल हमारी बॉडी के लिए बहुत ही जरूरी है। Normally cholesterol fat soluble, soluble होता है, इसलिए खून में बह के एक जगह दूसरी जगह नहीं जा पाता। इसके, इसलिए इसके ऊपर एक कोटिंग होती है जिसको लाइपोप्रोटीन कहते हैं। लाइपो मतलब फैट जो अंदर होता है और प्रोटीन जो बाहर की कवरिंग होती है। ये दो तरह का होता है, जैसे हम लोग सुने भी हैं बैड कोलेस्ट्रॉल और गुड कोलेस्ट्रॉल। तो लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन होता है एल डी एल, ये बैड कोलेस्ट्रॉल होता है, और हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन यानी एच डी एल, ये गुड कोलेस्ट्रॉल होता है। एल डी एल जितना ज्यादा होगा उतना ही नुकसान वाला होगा, क्योंकि इससे जो है हमारा कोलेस्ट्रॉल पूरी बॉडी में फैलेगा, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ेगी जितना एल डी एल ज्यादा होगा, और जिससे हार्ट अटैक हो सकता है। इसके अलावा ये हमारे ब्लड वेसल दीवारों में जम जाता है, दीवार मोटी हो जाती है, जिससे हाइपरटेंशन, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। और फिर ब्लड प्रेशर बढ़ने से अन्य बीमारियां जैसे लकवा, हार्ट अटैक या किडनी फेल होना या आंख की बीमारी हो जाती है। तो इसलिए एल डी एल जितना कम रहे उतना अच्छा है। दूसरा आता है एच डी एल यानी गुड कोलेस्ट्रॉल। एच डी एल ये एल डी एल की मात्रा कम करने में हेल्प करता है, जो दीवारों पे फैट जमा हो जाता है ये इसको भी हटाता है। तो एच डी एल जितना ज्यादा होगा उतना अच्छा है। कई लोग कंफ्यूज होते हैं कि दोनों में कौन सा गुड है कौन सा बैड है, बार बार हम भूल जाते हैं। तो इसको याद करने का सिंपल तरीका है, H D L high density lipoprotein, H से हेल्दी, हेल्दी भी होता है, तो हेल्दी लाइपोप्रोटीन। इस तरह आप याद सक-, कर सकते हैं कि अगर एच डी एल है वो गुड फैट है। तो इस तरह हम लोग को अब क्या करना चाहिए जिससे कि एल डी एल हमारे में कम रहे और एच डी एल हमारे में बढ़े। अब ये कोलेस्ट्रॉल नाम का कोई सिम्टम नहीं होता है, ना कोई साइन होता है। ये सिर्फ़ खून की जाँच से पता चलता है। किसी किसी पेशेंट में अगर कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा बढ़ा होता है तो आँख की यहाँ ऊपरी हिस्से में छोटी छोटी गांठ आती है, जिससे पता चल, चलता है कि कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, लेकिन ऐसा सब में नहीं मिलता है। तो इसलिए कोलेस्ट्रॉल बढ़ा है कि नहीं बढ़ा है, ये सिर्फ़ खून की जाँच से पता चल सकता है। इसलिए एक पर्टिकुलर एज के बाद हम लोगों को अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके वो जाँच करवाना चाहिए और फिर डॉक्टर जो उसके लिए एडवाइस करे वो हमको करना चाहिए। कोलेस्ट्रॉल कम करने के दो तरीके होते हैं मेनली। एक तो जैसे समझ मेडिसिन होता है और दूसरा हम लोगों के लाइफ स्टाइल चेंजेस से। मेडिसिन कई तरह की आती हैं, जैसे सबसे उसमें कॉमन स्टेटिन है, जो नंबर वन मेडिसिन होती है। इसके अलावा फेनोफाइब्रेट है, ये ट्राइग्लिसराइड को कम करता है। इनके अलावा निकोटिन एसिड होता है, ये एचडीएल को बढ़ाता है। कुछ और भी मेडिसिन होती है जो आपके डॉक्टर्स अगर उनको लगता है उस हिसाब से देंगे, क्योंकि कौन सा कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, एलडीएल बढ़ा है या एचडीएल कम है या ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हुआ है, उस हिसाब से मेडिसिन एडवाइस की जाती है। दूसरी चीज आती है हमारी लाइफ स्टाइल। ये बहुत इंपॉर्टेंट और ये हम लोगों के हाथ में है। डॉक्टर का काम तो सिर्फ इतना रहता है कि आपको उसने बता दिया है भाई परहेज करना है और ये आपको मेडिसिन खानी है, लेकिन उसके आगे जो परहेज है या करना है वो आपके हाथ में रहता है। जिसमें पहली है आपकी फिजिकल एक्टिविटी। आपकी फिजिकल एक्टिविटी जितना ज़्यादा रहेगी उतना आपका एचडीएल बढ़ेगा, और जैसा आप जानते हैं एचडीएल गुड कोलेस्ट्रॉल होता है, जब गुड कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा तो ये एलडीएल को कम करने में मदद करेगा और जिससे कि हमारे हार्ट अटैक के चांसेस कम हो जाएंगे। तीसरा हम और दूसरा हम लोगों की कुछ हैबिट होती हैं जैसे स्मोकिंग की। स्मोकिंग भी इसमें कोलेस्ट्रॉल बढ़ाता है और इसलिए ये भी काफ़ी नुकसानदायक होता है। तीसरा टेंशन, टेंशन का भी इसका असर पड़ता है, इसे टेंशन कम से कम लेना चाहिए। चौथा है एक अच्छी नींद। अगर कोई भी सात से आठ घंटे की नींद लेता है, टेंशन फ्री रहता है, तो उसमें भी कोलेस्ट्रॉल बढ़ने के चांसेस कम हो जाते हैं। फिर आता है मेन इंपॉर्टेंट चीज डाइट। इस पे हम लोगों को ज़्यादा ध्यान देना होगा। जो कोलेस्ट्रॉल रिच फूड होते हैं जैसे कि मीट हो गया, सी फूड हो गया, आपका पोल्ट्री है, अंडा है, मक्खन, मलाई, ये सब चीज़ों का परहेज करना चाहिए। सैचुरेटेड फैटी एसिड नुकसान पहुंचाते हैं, उनको कम से कम यूज़ करना चाहिए। चीज़ है, आपका डेयरी डेजर्ट है, ये सब कम करना इस्तेमाल करना चाहिए। और unsaturated acid, unsaturated fatty acid जैसे कि आपके वेजिटेबल ऑयल्स हैं, नट्स हैं, इनका ज़्यादा यूज़ करें। चीज़ है, टोटल अनाज है, बीन्स है, इनका इस्तेमाल करना चाहिए। अगर हम लोग इतना ध्यान रखेंगे तो हमको उम्मीद है कि हमारे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम रहेगी और हम लोग हेल्दी लाइफ जी सकेंगे। धन्यवाद।